नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम सभी अपने घर को मंदिर की तरह समझते हैं। इसमें देवी देवताओं का सदा निवास रहे, उनकी कृपा सदा बनी रहे, इसके लिए प्रयास करते रहते हैं। घर को सजाते हैं, इसे हमेशा स्वच्छ रखते हैं ताकि नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश ना करे और maa lakshmi सदा घर में निवास करे। देवी लक्ष्मी को शास्त्रों में चंचल कहा गया है, इसी कारण वे किसी भी एक स्थान पर अधिक समय तक नहीं रुकती है। जब भी घर में नकारात्मकता बढ़ जाती है, लोग दुराचारी बन जाते हैं, तो लक्ष्मी ऐसे स्थान को तुरंत छोड़ देती है। वैसे तो सभी मनुष्यों के घर में ईश्वर की पूजा आराधना करने के लिए एक मंदिर अवश्य होता है। मंदिर में हम विविध प्रकार के देवी देवताओं की मूर्तियां रखते हैं और उनकी पूजा करते हैं, लेकिन घर के मंदिर में कुछ देवी देवताओं की मूर्ति होना बहुत ही आवश्यक होता है। इसलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हमारे घर के मंदिर में कौन से देवी देवताओं की मूर्तियां होनी चाहिए और कौन से नहीं। घर में यदि पूजा घर हो तो हमारे शास्त्रों में कुछ कार्यों को करने से वर्जित माना गया है। घर में देवी देवताओं का वास बनाए रखने के लिए घर को कभी भी गंदा नहीं रखना चाहिए। इसे नित्य प्रातः काल में स्वच्छ करना चाहिए। शाम के समय झाड़ू लगाना वर्जित माना गया है। घर के अंदर थूकना भी बड़ा ही अशुभ होता है। कुछ लोग जाने अनजाने में घर के किसी भी कोने में थूक देते हैं। ऐसा करना अनुचित है। ऐसा करने पर घर से लक्ष्मी चली जाती है। यदि घर में मंदिर है तो किसी भी प्रकार का अनुचित कार्य ना करे, जैसे शराब पीना, मांस खाना इत्यादि, क्योंकि ये सभी नीच मनुष्यों के लक्षण हैं। इन चीजों का सेवन घर के अंदर करने से उस घर में maa lakshmi कभी निवास नहीं करती है। ध्यान रहे, मृत परिजन अथवा पूर्वजों की तस्वीरें घर के मंदिर में कभी लगानी नहीं चाहिए। पूर्वजों की तस्वीरें घर की दीवारों पर दक्षिण दिशा में लगानी चाहिए। आइए जानते हैं घर के मंदिर में कौन सी मूर्तियां होनी चाहिए। सर्वप्रथम गणेश जी की मूर्ति होना अत्यंत आवश्यक है। गणेश जी की मूर्ति के बिना अन्य किसी भी देवी देवताओं की मूर्ति होने का कोई फल नहीं मिलता है। गणेश जी की पूजा के बिना कोई भी कार्य सिद्ध नहीं होता है। किसी भी देवता की पूजा करने से पूर्व गणेश जी की पूजा की जाती है, क्योंकि सभी देवी देवताओं ने गणेश जी को प्रथम पूज्य होने का वरदान दिया है। इसलिए पूजा घर में गणेश जी की मूर्ति होना अनिवार्य है। घर के मंदिर में maa lakshmi जी की मूर्ति अवश्य होनी चाहिए। maa lakshmi सुख समृद्धि एवं ऐश्वर्य की देवी है, इसलिए पूजा घर में maa lakshmi जी की नित्य पूजा अवश्य करनी चाहिए। भगवान शिव और भगवान विष्णु की मूर्ति भी घर के मंदिर में अवश्य होनी चाहिए। इनकी पूजा करने से सुख शांति बनी रहती है और घर के मुखिया को उसके कार्यों में उन्नति मिलती है। घर के मंदिर में शिवजी को शिवलिंग के रूप में स्थापित करे और शिवलिंग पर नित्य दूध से अभिषेक करे और चंदन का टीका लगाकर उनकी पूजा करे। दुष्ट एवं बुरी शक्तियों से बचने के लिए घर के अंदर हनुमान जी की मूर्ति अथवा तस्वीर अवश्य होनी चाहिए। हनुमान जी आपके घर को बुरी नजर, टोन टोटके एवं काले जादू से रक्षा करते हैं। हमारे घर में सदैव ही maa lakshmi देवी सरस्वती, माँ अन्नपूर्णा और माँ दुर्गा की प्रतिमा अवश्य होनी चाहिए। maa lakshmi से घर में धन की वृद्धि होती है। माँ सरस्वती से विद्यार्थियों का विकास होता है। माँ अन्नपूर्णा से घर अन्न धान्य से भरा रहता है और माँ दुर्गा हमारे घर की शत्रुओं एवं बुरी शक्तियों से रक्षा करती है। अतः इन देवियों की प्रतिमा घर में अवश्य होनी चाहिए। पूजा घर में काली माँ की मूर्ति कभी भी ना रखे। माँ काली की पूजा की पद्धति बहुत ही कठिन है। इसमें तंत्र साधना का प्रयोग किया जाता है। माँ काली का रूप उग्र होता है, अतः उन्हें शांत करने हेतु कई प्रकार की क्रियाएं की जाती है जो हम रोज नहीं कर पाते हैं, इसलिए उनकी मूर्ति घर में ना रखे। अलक्ष्मी दुख, दरिद्रता और बीमारी की देवी है। इनके घर के अंदर होने से घर में परेशानियां बढ़ती है। अतः घर में इनका नाम लेकर इनका कभी स्वागत ना करे और इनसे घर से दूर ही रहने की प्रार्थना करे। भूल से भी अलक्ष्मी को कभी हाथ जोड़कर नमस्कार करके स्वागत नहीं करना चाहिए। अलक्ष्मी को घर से दूर रखने के लिए घर के बाहर नींबू अथवा मिर्च लटकाए, क्योंकि ये चीजें अलक्ष्मी को प्रिय है। अलक्ष्मी का संबंध खट्टी और कड़वी चीजों से होता है। इसी कारण से घर के बाहर नींबू मिर्च लटकाया जाता है ताकि अलक्ष्मी वही से इन्हें ग्रहण करके चली जाए और घर में प्रवेश ना करे। साथ ही सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखे कि घर में maa lakshmi की खड़ी हुई मूर्ति ना रखे। तो इस प्रकार से हमारे पूजा घर में देवी देवताओं की पूजा करनी चाहिए। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।